पुणे का पोर्शे कार एक्सीडेंट में दो इंजीनियरों के कातिल का बचना अब मुश्किल है। नाबालिग आरोपी के दोस्त ने उसकी पोल खोल दी है। पोर्शे कांड में नाबालिग के दोस्तों ने पुलिस को बताया है कि एक्सीडेंट वाली रात आरोपी नशे में गाड़ी चला रहा था। इस केस में दोस्तों का ये कबूलनामा इसलिए भी अहम है क्योंकि घटना के वक्त ये दोनों उसी पोर्शे कार में पिछली सीट पर बैठे थे। 19 मई को आरोपी ने अपनी पोर्शे कार से एक मोटरसाइकिल को रौंद दिया था। इसमें दो इंजीनियरों की मौत हो गई थी। दोस्तों के खुलासे के बाद अब पुलिस को बड़ा सुराग मिला है। इतना ही नहीं, सीसीटीवी फुटेज भी सामने आए हैं। एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर ने घटना के बारे में विस्तार पुलिस को जानकारी दी थी। वो भी पोर्शे कार की जद में आने से उस रात बचा था। इसके बाद पुलिस ने आरोपी के दोस्तों से पूछताछ की। ऑटो ड्राइवर अमीन ने बताया, कार में तीन लड़के थे, सभी नशे में दिख रहे थे। एक्सीडेंट के बाद वे पोर्शे कार से बाहर निकल आए। लोगों से शोर न मचाने को कहा और तुरंत हर्जाना भरने का वादा किया। अमीन ने यह भी कहा, कार की स्पीड 200 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक रही होगी। कार में बैठे लड़कों में से एक भाग गया। बाद में वो आया और पुलिस उसको अपने साथ ले गई। घटनास्थल पर पुलिस की कई गाड़ियां पहुंची थीं। पुलिस की पहली वैन दो लड़कों को ले गई, फिर दूसरी वैन आई और भागे हुए लड़के को ले गई। जब ऑटो ड्राइवर से पूछा गया कि क्या पोर्शे कार में कोई ड्राइवर भी था, तो इस पर ऑटो ड्राइवर ने कहा, कार में कोई ड्राइवर मौजूद नहीं था। उनके साथ कोई दूसरी कार भी नहीं थी। अगर एयरबैग नहीं खुलते तो लड़के भाग जाते। यह जानना जरूरी है कि आरोपी नाबालिग और उसके परिवार ने दावा किया था कि पोर्शे कार में एक्सीडेंट के वक्त ड्राइवर भी था।